144 सेट असाइड कर दिया। उसका बाद ये लोग कोर्ट को थोड़ा बाईपास करते हुए 19 प्लेस को आइडेंटिफाई करके 144 लगा दिया। उसका बाद 144 19 तक था। 19 को सुबह ये लोग और भी चार प्लेस को छोड़ के 15 प्लेस में 144 ट्वेंटी फर्स्ट तक कंटिन्यू कर दिया। हम लोग कोर्ट में फिर गया था फ्राइडे, उस दिन बार का ऑनरेबल मेंबर एमएलए जनाब इद्रिस अली साहब का दुखद देहांत हुआ, इसलिए कोर्ट बंद हो गया। येस्टरडे पूरा दिन का हियरिंग हुआ। ऑनरेबल जस्टिस सब ऑप्शन के ऊपर डिस्कशन किया, स्टेट गवर्नमेंट का बात भी सुना, हम लोग का बात भी सुना। उसका बाद जो जजमेंट आया, अपलोड हुआ, आपका सामने है। हम लोग कोर्ट का ऑर्डर मानते हुए हम लोग निकलने वाला है, लेकिन मेरा पास, मैं उम्मीद करूंगा डीजीपी और एसपी बशीरहाट कोर्ट का ऑर्डर को अमल करेंगे। फिर दोबारा कोर्ट में जाने, थर्ड टाइम कोर्ट में जाने के लिए हम लोग का कोई जरूरत नहीं होगा, ये मेरा उम्मीद है। लेकिन मेरा पास जो जानकारी है, पहले तो दो एक सीनियर ऑफिसर मुझे सुबह फोन किया और बताया आप 11 बजे का बाद जाइए। उसका बाद मैं तो मेरा शेड्यूल तो मैं 9:30, 9:30 पीएम के अंदर कोर्ट के आधार में देख लीजिए, मुझे रूट लाइन और जानकारी देना चाहिए था। मैं पहले 5 बजे दे दिया, उसका बाद रिवाइज 9 पीएम दे दिया। उसमें ये लोग ये जा सकता है, इसका भी स्कोप है। सिंगल बेंच का ऑर्डर को डिवीजन बेंच में चैलेंज कर सकता है, डिवीजन बेंच का कोई ऑर्डर हो सकता है, कोई एग्रीव्ड होगा तो सुप्रीम कोर्ट भी जा सकता है। ये हमारी कानूनी प्राविधान है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन ये लोग 10 बजे के बाद फाइल करेगा, 11 बजे डिवीजन बेंच में मेंशन करने वाला है, ये इसका प्लानिंग है। हमने लीव अलाउ करेगी कि करेगी नहीं, नहीं करेगा तो ऑनरेबल चीफ जस्टिस का बेंच है, उनका मामला है, लेकिन हम लोग निकलने वाला है। जो जानकारी मेरा पास है, ये लोग फिर संदेशखाली का जो रामपुर है वह हम लोग को होल्ड करेगा, इसलिए होल्ड करेगा डिवीजन बेंच में ये लोग स्टे मिलेगा नहीं, नहीं मिलेगा, इसलिए होल्ड करेगा। ये भी इलीगल है। डिवीजन बेंच क्या करेगा, इसका एंटिसिपेशन करके पुलिस कुछ करेगा तो हम, मैं, मेरा लॉयर्स सही वक्त पर सही कदम उठाएगा। ये ध्यान में रखते हुए पुलिस को कार्रवाई करना चाहिए। मैं आपका द्वारा पुलिस को ये संदेश देता हूं।